Hello everyone, welcome to Divinesoul_kave. So guys, आज है संडे एंड आज नए हफ्ते की शुरुआत होने वाली है। सो, मैं लेके आई हूँ आपके लिए न्यू वीक गाइडेंस एंड ये है एक angel guidance. So guys, angel guidance की वीडियो को आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, सो इसलिए हम हर हफ्ते अब angel guidance आपके लिए लेके आएंगे। जो angel guidance है वो 12 ज़ोडिएक साइंस के अकॉर्डिंग है। सो, आपका जो भी ज़ोडिएक साइन है उसके अकॉर्डिंग आप अपना यहाँ पे चेक कर सकते हो कि एंजल द्वारा आपके लिए क्या मैसेज है स्पेशल, क्या गाइडेंस है आपके लिए, और उसको अगर आप कैसे you know अपनी लाइफ में follow करके अच्छा कर सकते हो अपनी सिचुएशंस को, अपने इश्यूज़ को, अपनी जो भी करंट सर्कमस्टांसेस आपके चल रहे होंगे। सो, वीडियो शुरू करने से पहले guys please follow our channel and, uh, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर कीजिए एंड you know like कीजिए, कमेंट कीजिए एंड, uh, हमारे चैनल को you know ज़रूर follow कीजिए। So these are the angel guidance, यानी ये एंजल कार्ड्स हैं, इसके थ्रू हम angels का क्या स्पेशल मैसेज है आप लोगों के लिए वो जानने वाले हैं आज। So I am just you know clearing my deck. So start करते हैं हमारे जो फर्स्ट ज़ोडिएक साइन है that is Aries, यानी जिनकी भी मेष राशि है। सो लेट्स सी कि क्या उनके लिए angel guidance आने वाली है। सो फर्स्ट फॉर एरीज, यानी जिनकी भी मेष राशि है। सो मेष राशि के लिए आ रहा है इन द नियर फ्यूचर, यानी जो भी काम आपके पेंडिंग हैं, जो भी काम आपके रुके हुए हैं, अगर आपके मन में कोई डाउट है कि कब ये मेरा काम आना ख़त्म होगा या कब मैं इस चीज़ को अचीव कर पाऊंगी, सो वो चीज़ें बहुत जल्दी होने वाली हैं, बहुत ही कम टाइम रह गया है उनको कंप्लीट होने में। सो आपको बिल्कुल भी कोई टेंशन नहीं लेनी है एंड अपनी गति से, अपनी रफ्तार से, अपने हार्डवर्क करते रहिए एंड वो चीज़ें डेफिनेटली आप अचीव कर पाओगे, यानी जो भी आपके गोल्स हैं वो डेफिनेटली आप अचीव करने वाले हो। सो नेक्स्ट हम बात करेंगे टॉरस, यानी वृषभ राशि। सो वृषभ राशि के लिए पिक करने वाले हैं कार्ड नो, यानी कुछ भी आपका, अगर आप कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हो या आपका कोई सवाल था या आपको डाउट है तो उसका आंसर है नो, यानी मे बी शायद सिचुएशन जो है वो आपके फेवर में नहीं होने वाली है, चीज़ें आपके लिए ठीक नहीं होने वाली हैं, या फिर ये एक, एक तरह की आपके लिए गाइडेंस है कि अगर आप कुछ नया शुरू करना चाहते हो या कुछ इनिशिएटिव लेना चाहते हो, चाहे वो करियर हो, रिलेशनशिप हो, तो वो चीज़ आपके लिए नहीं है। सो आपको उसको you know, अ, वहाँ पे स्टॉप करके खुद को एक नई अल्टरनेटिव ऑप्शन की तरफ बढ़ना चाहिए। वो जो अल्टरनेटिव ऑप्शंस हैं वो शायद आपको कोई फ़ायदा दे सके। सो नेक्स्ट बात करते हैं हम हमारी जो थर्ड ज़ोडिएक साइन है that is Gemini, यानी जिनकी भी मिथुन राशि है तो उनके लिए कार्ड आ रहा है यू आर रेडी, यानी अगर आप कोई काम करना चाहते हो या फिर आपने कुछ you know आपको लगता है कि मैं नहीं कर पा रही हूँ कोई चीज़ बिकॉज मे बी शायद मैं तैयार नहीं हूँ, या मेरे पास you know रिसोर्सेज नहीं हैं, या मेरे पास कोई ऐसी पावर नहीं है, सही गाइडेंस नहीं है, तो ये एक गलतफहमी है बिकॉज आप प्रॉपर वे से रेडी हो अपने उस काम को परस्यू करने में एंड अपने जो भी न्यू स्टार्टअप्स, न्यू चीज़ें, न्यू रिलेशनशिप कुछ भी शुरू करना चाहते हो, यू आर परफेक्टली रेडी। तो go and you know achieve your goals. So next बात करते हैं हम कैंसर यानी जिनकी भी कर्क राशि है। सो कर्क राशि के लिए I am picking up this card. So let's see क्या आता है। कम्युनिकेट क्लियरली, यानी कार्ड में आता है कम्युनिकेट कीजिए, क्लियरली कम्युनिकेट कीजिए, क्योंकि शायद मे बी कम्युनिकेशन जो है वो अभी नहीं हो पा रही है एंड दैट्स वाई जो भी प्रॉब्लम आ रही है वो कम्युनिकेशन की ही आ रही है। अगर आप कम्युनिकेट नहीं करते हो अपनी यू नो फेवरेट वन से या अपने जो भी करियर में, रिलेशनशिप में, तो चीज़ें उलझ सकती हैं और, और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो सकती हैं। सो कम्युनिकेशन को अभी आपको यू नो अपना हथियार बनाना है और उसको ही सही करके अपने लाइफ में आगे बढ़ना है आपको। So next is for Leo यानी जिनकी भी सिंह राशि है। सो सिंह राशि के लिए हम चूज करते हैं, उनके लिए कार्ड आ रहा है नो नीड टू वरी, यानी कुछ भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, काम होंगे। आपको अगर कोई टेंशन है वो काम हो जाएगा, ईजिली सारी चीज़ें हो जाएंगी, कोई भी स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। angels की पावर है आपके साथ, गाइडेंस है आपके साथ, यू नो एक आपके अंदर फायर एनर्जी है, आप वाकई में अचीव करना चाहते हो चीज़ें और आप अचीव कर भी लोगे। सो कोई भी अपने दिमाग में लोड मत लीजिए। सो नेक्स्ट बात करते हैं हम वर्गो की, यानी जिनकी भी कन्या राशि है उनके लिए कार्ड्स पिक करने लगे हो। So for that is reconsider, यानी अगर आपने कोई ले-, हाल ही में फैसले लिए हैं या कोई आपने डिसीज़न बनाया है, कुछ नया शुरू किया है, तो फिर भी आपको रिकंसिडर करना है उन फैसलों को, उन डिसीजंस को कि बाकी में वो चीज़ें सही भी हैं नहीं हैं, या कुछ ऐसी आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन होएंगी जो आप मिस कर रहे हो कहीं ना कहीं। So whatever you are doing in your life, just reconsider those things और डिसीजंस। सो नेक्स्ट बात करते हैं हम लिब्रा यानी तुला राशि, यानी जिनकी भी तुला राशि है उनके लिए कार्ड्स क्या कह रहे हैं। सो तुला राशि यानी लिब्रास के लिए रिमेन पॉजिटिव, यानी अगर आप थोड़ा सा नेगेटिव हो गए हो, चीज़ें नहीं ठीक हैं, वो आपके अकॉर्डिंग नहीं चीज़ें आ रही हैं एंड उसके लिए आप परेशान हो, सो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अपने आप को अगर आप पॉजिटिव रखोगे तो ही आगे बढ़ पाओगे, न्यू सोल्यूशंस, न्यू गाइडेंस आपकी लाइफ में आ पाएंगी। सो नेक्स्ट बात करते हैं हम स्कॉर्पियो की, यानी जिनकी भी वृश्चिक राशि है उनके लिए कार्ड आ रहा है नॉट द राइट टाइम, यानी अगर आप कुछ सोच रहे हो कि इस टाइम पे मैं ये करूं या ये चीज़ें मेरे लिए सही है या फिर कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हो, तो ये टाइम बिल्कुल सही नहीं है। थोड़ा सा होल्ड पे रखें चीज़ों को, थोड़ा सा आप यू नो पेशेंटली अभी ठहरिए, सब कुछ एनालाइज कीजिए, सिचुएशंस को एनालाइज कीजिए एंड उसके बाद ही आप कोई एक्शन लीजिए। सो अभी अपने आप को होल्ड पे रख दीजिए।
नेक्स्ट बात करते हैं सैजिटेरियस यानी धनु राशि की। सो धनु राशि के लिए कार्ड पिक कर रहे हैं हम एंड दैट इज़ वेट, यानी आपको अभी इंतज़ार करना पड़ेगा काफ़ी सारी चीज़ों के लिए। तो आपका कोई काम अड़ सकता है, कुछ चीज़ें होल्ड पे रह सकती हैं या खुद आपको वेट करना पड़ सकता है क्योंकि टाइम अभी फेवर में नहीं आ रहा है। यूनिवर्स कह रहा है कि कुछ देर वेट करेंगे तो फ़ायदा डेफिनेटली होगा, अगर रश करेंगे, अगर मीन्स अपने आप में जल्दबाजी करेंगे तो चीज़ें मे बी शायद फेवर में ना हो। सो, ये angel guidance आपके लिए है एंड इसको follow कीजिए अगर आप रेजोनेट करते हो इन सबसे। Next will talk about for Capricorn, यानी जिनकी भी कैप्रिकॉन यानी मकर राशि है तो उनके लिए कार्ड आ रहा है look for a sign. Means आप जो लाइफ में कुछ भी करना चाहते हो या कुछ भी आप अचीव करना चाहते हो या करंट सिचुएशन जो भी चल रही है, angels आपको साइन दे रहे हैं, यानी सोल्यूशंस जो हैं वो आपके सामने हैं, बट आप उसको देख नहीं रहे हो, आप अपनी ही प्रॉब्लम्स में उलझे हुए हो। अगर आप सोल्यूशंस को देखोगे, साइंस को देखोगे तो सब चीज़ें सॉल्व आउट हो सकती हैं बहुत जल्दी। तो आपको थोड़ा सा काम डाउन होके you know solutions की तरफ, साइंस की तरफ देखना है कि यूनिवर्स क्या कहना चाहता है और किस तरफ आपको लेके जा रहा है। So next will talk about for Aquarius. So Aquarius के लिए angels की क्या गाइडेंस है, that is get more information, यानी कुछ भी परस्यू करना चाहते हो, चाहे वो रिलेशनशिप हो, करियर हो, हेल्थ हो, कुछ भी हो लाइफ में चल रहा, उसकी अभी पूरी इंफॉर्मेशन नहीं है आपके पास। अगर आप कुछ स्टार्टअप करना चाहते हो, करियर में कुछ भी चाहते हो, किसी पर्सन के साथ रिलेशनशिप में आना चाहते हो, whatever you are doing, but कहीं ना कहीं कुछ इन्फॉर्मेशन मिसिंग आउट है, वो इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर आउट चाहिए, तभी आप नेक्स्ट लेवल, नेक्स्ट फेज में जा पाओगे। So last but not the least, Pisces यानी मीन राशि के लिए angel guidance क्या है। सो, उनके लिए कार्ड आ रहा है yes, a big yes. Means कि अगर आप परस्यू कर रहे हो, कुछ भी करना चाहते हो लाइफ में, यस, angels का फेवर आपके साथ है। आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, नॉलेज भी है, रिसोर्सेज भी हो जाएंगे, किसी की गाइडेंस चाहिए, हेल्प चाहिए वो भी मिल जाएगी। तो everything is in your favour, just take action, यानी एक्शन लीजिए, आप एक स्टेप लीजिए अपनी गोल्स को अचीव करने के लिए, यूनिवर्स आपकी मदद के लिए खड़ा हुआ है। सो ये थे हमारे angel guidance for all the 12 zodiac signs. आप इनके साथ रेजोनेट भी कर सकते हो और नहीं भी रेजोनेट कर सकते हो। अगर करते हो रेजोनेट तो डेफिनेटली अपनी फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। एंड अगर नहीं करते हो तो आप इसको इग्नोर कीजिए एंड अपनी लाइफ में पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव नोट पे चीज़ें करते जाइए। सक्सेस हमेशा आपके साथ रहेगी। सो, मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में विद मोर प्रेडिक्शंस। एंड इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए, follow कीजिए एंड मीन्स हमारे चैनल को एकदम से सपोर्ट करेंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and have a blessed and beautiful week ahead.